जी सेक्शन 77 निकाल लें, consideration received, section 77 page number 157। अच्छा भाई, सेक्शन 77 के अंदर जो पहला पॉइंट है वो ये है कि अगर आप कोई एसेट बेचते हैं और मिसाल के तौर पे आपने कोई शेयर्स बेचे, वो शेयर्स आपने बेचे ग्यारह रुपए के, लेकिन उनकी फेयर वैल्यू है बारह रुपए, तो what is consideration received? ग्यारह। What is fair value? बारह। तो consideration received will be higher of actual और फेयर मार्केट वैल्यू, ये रूल बनेगा। इस तरह का रूल हमने पढ़ा था इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी में। इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी के चैप्टर में हमने पढ़ा था कि rent income higher of actual और फेयर मार्केट रेंट इनकम में ऐड होगी। तो ये रूल है कंसिडरेशन रिसीव्ड के लिए। तो पढ़ लें जी पहला पॉइंट, सेक्शन 77 का point one, the consideration received on the disposal of an asset shall be the total amount received, यानी जो पैसे आपको वो बेच के आए, और द फेयर मार्केट वैल्यू, और नीचे लिखा हुआ है, बस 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 अपनी तरफ रखो, विच एवर इज हायर, दोनों में से जो हायर होगा। अ, अच्छा, ये रूल ना सिर्फ शेयर्स के लिए या ज्वेलरी के लिए नहीं है, ये रूल सारे एसेट्स के लिए है। ऊपर डब्बे में देखिए एक बात लिखी हुई है, the this section deals with consideration received on disposal of capital asset, disposal of securities, disposal of immovable property, disposal of business assets, tangibles, intangibles. यानी ये सेक्शन 77 एक जनरल सेक्शन है वली भाई, जो भी आप एसेट बेचेंगे उसकी कंसिडरेशन रिसीव्ड आपने पेपर में लेनी है एक्चुअल और fair market value whichever is higher. अच्छा, फिर कई दफा ऐसे होता है आप कोई चीज बाजार में बेचने जाते हैं, मिसाल के तौर पे कुर्सियां बेचने जाते हैं, तो बदले में आपको पैसे नहीं मिलते, बदले में आपको एसी मिल जाता है। तो ऐसी सूरत में जो चीज आपको बदले में मिल रही है उसकी फेयर वैल्यू समझी जाएगी आपके बिके हुए एसेट की कंसिडरेशन रिसीव्ड। सेक्शन 76 क्या था? कॉस्ट। और सेक्शन 77 क्या चल रहा है? कंसिडरेशन रिसीव्ड। तो आगे देखें एक लाइन लिखी हुई है, including the fair value of any consideration received in kind determined at the time of disposal. तो अगर बदले में आपने कोई चीज ले ली है, यानी चीज बेच के पैसे नहीं लिए, चीज बेच के चीज ले ली है, तो जो चीज आपके पास आई है उसकी fair value will be considered as consideration received. ये तो हमारा हो गया पहला पॉइंट, पॉइंट वन। पॉइंट टू, अगर कभी आपका एसेट चोरी हो जाए, अगर कभी आपका एसेट डिस्ट्रॉय हो जाए, अगर कभी आपका एसेट, भाई इधर देख लो कुछ नहीं होता, अगर कभी आपका एसेट चोरी हो जाए, डिस्ट्रॉय हो जाए, गुम हो जाए, नुकसान हो जाए, टूट जाए, कुछ भी हो जाए, तो आपको मुख्तलिफ जगहों से पैसे आएंगे। नंबर वन, आपको इंश्योरेंस कंपनी पैसे देगी। नंबर टू, जिस बंदे ने आपकी गाड़ी को हिट किया है, आप उधर उससे मारेंगे दो छित्तर, वो देगा दो लाख, तो वहाँ खड़े खड़े आपने मुकमुका कर लिया, तीसरा छित्तर मारा उसने कहा अब नहीं, तो वहाँ खड़े खड़े जो पैसे आएँगे इसे कहते हैं सेटलमेंट। आपने वहीं खड़े खड़े सेटलमेंट कर ली, मुकमुका कर लिया। या अगर वहाँ आपकी सेटलमेंट ना हो पाई तो आप कोर्ट में चले गए, जज साहब ने आपके हक में फैसला सुना दिया, तो कई तरीके से आपको पैसे मिल सकते हैं। तो जब भी आपका एसेट डिस्ट्रॉय होगा, या इंश्योरेंस कंपनी आपको पैसे देगी, या वो बंदा पैसे देगा जिसने एसेट डिस्ट्रॉय किए हैं, या हो सकता है इंश्योरेंस कंपनी भी पैसे दे दे, वो बंदा भी पैसे दे दे, कोर्ट जाके भी आप केस करके कुछ और पैसे उससे ले लें, और वो एसेट जो टूट गया उसको बेच के भी कुछ ना कुछ स्क्रैप वैल्यू उसकी मिल जाएगी। तो ये सारे पैसे जमा करके will be consideration received of कौन सा एसेट, ऑफ डिस्ट्रॉयड एसेट। तो ये पॉइंट टू है। Where an asset is lost और डिस्ट्रॉयड, जहाँ कोई एसेट गुम हो जाए या डिस्ट्रॉय हो जाए, the consideration received shall include any compensation, shall include any indemnity. Indemnity वही होती है वो जो बंदे से आप मुकमुका कर लें, <clears throat> डैमेजेस लगा दें, उसे फाइन लगा दें। Shall include any, uh, indemnity, shall include any damages received by the businessman under an insurance policy, under an indemnity, under, uh, under other agreement और अंडर अ सेटलमेंट, वही उस बंदे से मुकमुका कर लिया, और अ जुडिशियल डिसीजन या कोर्ट का फैसला आ गया। तो जो जो पैसे आपको मिलेंगे आप उस एसेट की मद में, वो सारे के सारे किसमें चले जाएँगे, कंसिडरेशन रिसीव्ड में। अच्छा, ये तीन एसेट्स हैं। Number one, asset taken to home, आप घर ले गए, ये एसी लगा हुआ था, कॉलेज के ओनर इसको घर ले गए, ये एसी लगा हुआ था, इसको घर नहीं लेके गए, इसको फेंक दिया, इसको फेंक दिया, इस्तेमाल कर नहीं रहा था, इसको फेंक दिया। तीसरी बात, इस एसी का यूज बंद कर दिया, यानी इस एसी को स्टोर में रख दिया और स्टोर में रखते हुए कहा कि ये एसी आज के बाद हम नहीं चलाएँगे और बस फेंक दो इसको स्टोर में, ऐसी जगह फेंक दो जहाँ से दोबारा उठाना भी नहीं। तीनों सूरतों में आप कह रहे हैं मैंने एसेट बेचा नहीं, लेकिन लॉ मेकर कह रहे हैं मेरी नजर में ये एसेट बिक गया है, क्योंकि आपने डिस्पोजल की डेफिनेशन में तीनों चीजें पढ़ी थी। तो अब ये कितने का बिका, एज्यूम किया जाएगा जिस दिन ये आपने काम किया उस दिन की फेयर वैल्यू पे बिक गया। जिस दिन, जारी रखो रिकॉर्डिंग, जिस दिन आपने ये काम किया उस दिन के फेयर वैल्यू पे बिक गया। अब ये तीन रूल जरा मुझे जबानी बता दें। नंबर वन, आप एसेट घर लेके चले गए। नंबर टू, आपने एसेट फेंक दिया। नंबर थ्री, आपने एसेट का इस्तेमाल बंद कर दिया। तीनों सूरतों में क्या समझा जाएगा, एसेट आपका बिक गया है। कितने का बिका है? एट फेयर वैल्यू। पढ़ लीजिए। If a business asset is put to personal use, if a business asset is discarded, आपने फेंक दिया। If a business asset is cease to be used in business, business में इस्तेमाल होना बंद हो गया। Its consideration received shall be the fair value on the date of जिस दिन आपने इसको फेंका या जिस दिन आपने इसको घर लेके गए उस दिन की फेयर वैल्यू उसकी क्या समझ ली जाएगी? Consideration received. Okay Abu Bakar room shift कर लें, कितनी देर लगेगी? वो क्या कह रहे हैं, तो कितनी देर लगेगी उसमें? अब वो चले क्यों गए हैं? हाँ, जाहिर बात है, इस तरह तो नहीं पूरी क्लास चलनी। तो मैं तो इंतजार कर रहा हूँ। हाँ ठीक है, जारी रखो। अच्छा भाई, एक कॉन्सेप्ट है अब जो बड़ा इंपॉर्टेंट है और आपने गौर से समझना है। भाई जल्दी आके बैठ जाओ। आपका एक कंप्यूटर है और एक आपकी टेबल है, ये दो चीजें हैं। आपने कंप्यूटर खरीदा था सौ रुपए का, इसकी डब्ल्यू डी वी थी पच्चीस बेचने के वक्त, टैक्स वालों की डब्ल्यू डी वी डेप्रिशिएट होते होते पच्चीस का रह गया था। आपने टेबल खरीदी थी तीस की, ये डेप्रिशिएट होते होते छह की रह गई थी। तो ये आपके पास डाटा अवेलेबल है। आपने खरीद लिया लैपटॉप। अब जब आपने लैपटॉप खरीदा तो आपने सोचा कि मैं कंप्यूटर भी बेच दूं, टेबल भी बेच दूं। तो आप कंप्यूटर और टेबल दोनों बेचने जा रहे थे, तो किसी ग्राहक ने कहा कि भाईजान मुझे इकट्ठी दे दो दोनों चीज़ें। तो आपने दोनों चीज़ें एक सौ पच्चीस रुपये में बेच दी, मिसाल के तौर पे दोनों चीज़ें एक सौ पच्चीस रुपये में बेच दी। आप बता दें कि consideration minus W D V gain loss निकलता है, ये तो कॉस्ट है ना, consideration minus W D V gain loss निकलता है। तो कंसिडरेशन कंप्यूटर की कितनी है और कंसिडरेशन टेबल की कितनी है, पता चल रही है या नहीं चल रही? नहीं पता चल रही, क्योंकि आपने क्या किया है, आपने कंप्यूटर को कहीं और से खरीदा था, खरीद के डेप्रिशिएट करते करते पच्चीस पे ले आए। आपने टेबल किसी और जगह से खरीदी थी, उसको डेप्रिशिएट करते करते छह पे ले आए, और आपने बेच, आ जाए आप करें इधर, और अगर टाइम ज्यादा लगना है तो रूम शिफ्ट कर लेते हैं। अच्छा तो ठीक है, वो अब सरासे वाला रूम फ्री है ना नीचे? नहीं वो फ्री है, वो फ्री है, चलो उधर चलो, एक मिनट में भाई उधर पहुंच जाए सारे, सेकंड फ्लोर। तो अब मसला भाईजान ये आ गया कि एक सौ पच्चीस, उधर आवाज आ रही है सही? स्क्रीन नहीं आ रही, स्क्रीन नहीं आ रही उधर, बच्चा बगल में ये हाथ में है वो, यार इसको डाउन कर दो ना अब्दुल्ला जी भाई, वहां नजर आ रही है स्क्रीन?
स्क्रीन नजर आ रही है? नहीं नजर आ रही। ये है मोहतरम कि डब्ल्यू डी वी दोनों की हमें अलग अलग अवेलेबल है और लेकिन कंसिडरेशन दोनों के अलग अलग अवेलेबल नहीं है। तो अब ऐसा करते हैं, कोई ऐसा सवाल कर लेते हैं जिसमें ये डाटा हमें अवेलेबल हो। अब उसका तरीका क्या होगा? उसका तरीका ये होगा कि आप किसी ऐसे बाजार में जाएंगे जहां कंप्यूटर अलग बिकता हो और जहां टेबल अलग बिकती हो, और फिर आप इनकी क्या लगवाएंगे? फेयर वैल्यू लगवाएंगे, और उस फेयर वैल्यू के बेस पर इसको अपोर्शन करेंगे। लेकिन ऐसे जबानी बात समझ नहीं आएगी। अगले सफे पे एक सवाल निकालें, शऊर एंटरप्राइज वाला, पेज नंबर 158। भाई ऊपर किसी बंदे को खड़ा करो कि जो बच्चा ऊपर आए वो उससे नीचे बुला लें, वैसे तो इतनी लेट किसने आना नहीं है। पेज 158, भाई ऊपर किसी बंदे को खड़ा करो, अबू बकर भेजो किसी को। ये जी पेज 158 पे सवाल है। ये अबू बकर ये नहीं चल रहा, पढ़ लें सवाल यार, सवाल पढ़ लें, पहली लाइन पढ़ें। Page number 158, Shaur is a sole proprietor. Shaur सो, भाई सवाल पढ़ो यार, वो, वो अपना काम कर रहे हैं। Shaur is a sole proprietor of Shaur enterprise on 31 जनवरी 2008। ये कौन सा साल बनेगा? टैक्स ईयर 2008। ऑन 31 जनवरी 2008 SC sold a factory building including land for 10 million. इसने क्या दो चीजें इकट्ठी बेची, अलग अलग बेची? इकट्ठी बेची। लफ्ज अंडरलाइन करें, बिल्डिंग इंक्लूडिंग लैंड। बिल्डिंग और लैंड अलग अलग बेची या बिल्डिंग और लैंड इकट्ठी बेची? जल्दी उमर भाई को बुलाएं, इधर ले आओ। अब मोहतरम आगे सवाल नहीं पढ़ना आपने, हेडिंग देंगे क्या? डिस्पोजल ऑफ, वो मैं हेडिंग्स बाद में दूंगा, हेड्स कौन से हैं। डिस्पोजल ऑफ बिल्डिंग, ये अलग हेडिंग हो जाएगी। चलो पहले लैंड लिख लो, लैंड लिखनी है वो तो कोई मसला नहीं। डिस्पोजल ऑफ लैंड, और बोले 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 बोले, डिस्पोजल ऑफ बिल्डिंग। ओके, अब आप मुझे बता दें कि जो कंसिडरेशन रिसीव्ड है, क्या एक्सेलेंट, अब आप मुझे बता दें जो कंसिडरेशन रिसीव्ड है वो Shaur is sole proprietor of Shaur enterprise on 31 जनवरी 8 Shaur sold a building including land for 10। आगे ना पढ़े, क्या कंसिडरेशन रिसीव्ड मैं लिख सकता हूं दोनों 10 10? यार हद होगी, दोनों के 10 10 कैसे लिख सकता हूं? He sold a building and land for 10 या फॉर 10 ईच।
अब मसला क्या हुआ है, इसने कंप्यूटर और टेबल इकट्ठा बेचा है या लैंड और बिल्डिंग इकट्ठी बेची है? लैंड और बिल्डिंग इकट्ठी बेच दी है, कितने की बेच दी है? आप बताएं मसला क्या है? पता नहीं चल रहा इसमें लैंड कितने की बेची, पता नहीं चल रहा इसमें बिल्डिंग कितने की बेची। तो क्या मैं कंसिडरेशन रिसीव को इस तरह लिखूं या मैं टेन को अंदर बुलाऊं? अंदर बुला के कोई अपोर्शनमेंट की वर्किंग करनी पड़ेगी, तो टेन को आप अंदर बुला लें, फिर मैं आपको नोट करने का टाइम देता हूं। अगली लाइन में पढ़ लेने दें। जिस दिन ये बेची थी, यानी उसी दिन इकतीस जनवरी आठ को, the fair value of the land and the fair value of the building was three and five. अच्छा, खाली अगर लैंड बेचता तो कितने की बिकती? तीन की। खाली अगर बिल्डिंग बेचता पांच की बिकती। दोबारा पढ़ लें, एट द टाइम ऑफ बेचना खाली अगर लैंड बेचता कितने की बिकती, खाली बिल्डिंग बेचता, लेकिन दोनों इकट्ठी कितने की बिकी? टेन की बिकी। अब आप मुझे बता दें, मुझे तो दस आए हैं ना, लेकिन किसी ऐसे बाजार में मैं जाऊं जहां खाली लैंड बिके या ऐसे बाजार में जाऊं जहां खाली बिल्डिंग बिके, तो दस आते या डिफरेंट प्राइसेस आती? और ये सवाल में क्या गिवन है एज अ फेयर वैल्यू। तो कंसिडरेशन रिसीव्ड को अपोर्शन कर लें, डिवाइड करें बोथ की फेयर वैल्यू से और मल्टीप्लाई करें लैंड की फेयर वैल्यू से। डन। इधर भी इसी तरह डिवाइड करें बोथ की फेयर वैल्यू से और मल्टीप्लाई करें बिल्डिंग की फेयर वैल्यू से। यही तरीका होता है अपोर्शनमेंट का, और क्या हो सकता है। अगला पैरा ना पढ़े, वो तो कॉस्ट का डेटा है। चलिए जी, दोनों की फेयर वैल्यू थ्री और फाइव, दोनों की फेयर वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय हमारी चीज की फेयर वैल्यू, दोनों की फेयर वैल्यू और हमारी चीज की फेयर वैल्यू। क्या 3.75 और 6.25 का जवाब 10 के बराबर आना चाहिए? बिल्कुल 10 के बराबर आना चाहिए, नोट कर लो। इसके नीचे ना अभी मैंने डब्ल्यू डी माइनस करनी है, उसकी जगह छोड़िएगा। बेची दोनों इकट्ठी, अलग अलग? इकट्ठी, इकट्ठी बेची, लेकिन अगर अलग अलग बेचते तो 8 मिलता, उसमें से लैंड का कितना मिलता? 3।
इसके नीचे दो तीन लाइनें छोड़ के फिर अगला नोट कीजिएगा। इसकी कॉस्ट भी तो माइनस करनी है ना, गेन लॉस निकालने के लिए। चलें जी, अंग्रेजी अब मैं पढ़ने लगा हूँ, लेकिन अंग्रेजी वहां से नहीं पढ़ रहा मैं, यहीं से डायरेक्ट देखने लगा हूँ। दूसरी वाली रिकॉर्डिंग अपलोड करनी है, पहले क्लास वाली, ठीक है। अच्छा पढ़ें जी। वेयर टू, उधर ना देखें आप लोग, where two or more assets are disposed of in a single transaction, where two or more assets are disposed of in a single transaction and the consideration received of each is not specified, then consideration received shall be apportioned in proportion to their fair values at the date of sale. अच्छा, इस तरह की एक बात हमने पहले पढ़ी थी, लेकिन वो ये था कि एक ही एसेट था और उस एक एसेट का एक टुकड़ा बिक रहा था, एसेट एक था, इधर कुछ और है, इधर दो और दोनों इकट्ठे बिक रहे हैं। Where two or more assets are disposed of in a and the actual consideration for each is not the total consideration, ये 10 लिखें, total consideration 10 है, the 10 received, क्या करें इसको, apportion between the asset disposed of in proportion to their fair values at the time of sale. याद कर लें इसको। Where two or more assets are disposed of in a single transaction and consideration is not specified for each, then the consideration shall be apportioned between both assets based on their fair values at the time of transaction. Okay. अच्छा मुझे ये बताएं कि नीचे वाले पैरे में डेटा दिया होगा कॉस्ट का, ये कॉस्ट कोई पुराना डेटा दिया होगा, पास्ट में खरीदे होंगे, या ये फ्यूचर का डेटा दिया होगा? पास्ट का डेटा दिया होगा। ये दे-, देखें ना, बेच अभी रहे हैं तो खरीद तो कभी पास्ट में रहे होंगे। अच्छा बेचा किस साल है? टैक्स ईयर 2008। बेचा किस साल है? टैक्स ईयर दो। भाई जो लास्ट में जो भाई बैठे हुए चेक करके आए, सेकंड फ्लोर पर कोई बंदा है बताने के लिए कि रूम किस क्लास में हो रही है, क्लास किस रूम में हो रही है। अच्छा तो बेचा किस साल है? टैक्स ईयर 2008। तो देखना क्या कि खरीदा किस साल है। The land and building were acquired on यकम जुलाई 2006। लैंड बिल्डिंग कब खरीदी थी? यकम जुलाई 2006। दैट इज टैक्स ईयर 2007, पिछला साल हमारा। तो ये दोनों चीजें 2007 में खरीदी थी at a cost of 2 million and 6 million respectively. सबर कर जाएं, पहले तो लैंड की कॉस्ट माइनस कर दें क्योंकि लैंड डिप्रिशिएट नहीं होती, तो लैंड की कॉस्ट माइनस कर दें। लेस कॉस्ट कितनी? 2, और 1.75 का क्या आ गया? गेन आ गया।
ओके, देर से क्यों आए हो? क्या आंख देर से खुली? अच्छा जी, द लैंड की कॉस्ट थी, बोले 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 2 मिलियन, और बिल्डिंग की कॉस्ट 6 मिलियन। आगे बढ़े जी, द टैक्स वालों के WDV of the building at the time of disposal was 5.4 million. तो माइनस कर दें टैक्स वालों की डब्ल्यूडीवी कितनी, 5.4 मिलियन, ये आपका गेन लॉस आ जाएगा, व्हाट एवर इट मे बी। लेकिन भाई आ, ये चार एक्सेप्शंस हैं बिल्डिंग के केस में, एक एक्सेप्शन है उसमें महँगी गाड़ी बेचना, बिल्डिंग बेचना जिसमें कंसिडरेशन कॉस्ट, ये तो अब एक पुराना रूल रिवाइज होने लगा है, और आ, कोई एक्सपोर्ट कर देना एसेट और पार्टली बिजनेस पार्टली प्राइवेट वाला बेच देना। अगर आपके जहन में आ रहा हो कि बिल्डिंग महँगी बेचना भी हमने कहीं पढ़ा था कि बिल्डिंग बिक जाए और पैसे किससे ज्यादा आए, कॉस्ट से भी ज्यादा आए, तो डब्ल्यूडीवी के फॉर्मूले को क्या कर लें, एक्सटेंड कर लें। अब आप जरा नजर मार के बताएँ कॉस्ट कितनी है, 6, कंसिडरेशन रिसीव, क्या मैं कह सकता हूं consideration is greater than cost and the name of asset is building, where the consideration is greater than cost, do not calculate the gain loss in normal way, rather extend the formula of, आगे कर लें, आपको पता क्या करना है, cost minus accumulated depreciation, cost minus accumulated depreciation, cost बताएं 6, 6 और accumulated depreciation, what is cost? अच्छा, जब डब्ल्यूडीवी पेपर में गिवन हो ना तो रेट लगा लगो कि चेक नहीं करनी होती कि ये सही निकाली हुई है इसने या नहीं निकाली हुई, बट डब्ल्यूडीवी जो गिवन है इसको उठा लेना है आपने। ये डब्ल्यूडीवी कितनी है, 5.4, तो cost minus WDV will be my accumulated depreciation. Where the consideration received on the disposal of building exceed the cost, the consideration will be written down in place of cost. ऐसा ही करेंगे। तो आप बता दें जी, 5.65, 0.6, ये टैक्स वालों के मुताबिक गेन आ गया, नोट कर लेंगे। ये जो मैंने ऊपर काम किया ना कंसिडरेशन वाले पोर्शन में, ये तो पुराना नया काम है, और जो नीचे माइनस की हैं चीजें वो तो पुराना काम है।
कोई ऐसे भाई तो नहीं बैठे हुए जिन्होंने वो चैप्टर 19 का क्वेश्चन 14 बीना सिकंदर वाला अभी तक अटेंड नहीं की डिस्कशन? हाथ खड़ा कर दें। सबने वो यूट्यूब पे लेक्चर ले लिया वो जिनका मिस हुआ था? कुछ ने तो क्लास में आके ले लिया था ना परसों, आपने ले लिया, अटेंड कर लिया? तो हाथ खड़ा करो। ऐसे भाई बैठे हैं, हाथ खड़ा करो, आज ले लेना। अच्छा भैया, अब अगला मसला वो ये है कि इसकी क्या कहते हैं हेड ऑफ इनकम कौन सा है। तो हेड ऑफ इनकम के ऊपर मैं डिस्कशन करने लगा हूँ कि इसका हेड ऑफ इनकम कौन सा है। वो वाली बात हमारी मुकम्मल हो गई है। Where the consideration received is not specified, the consideration shall be apportioned amongst their fair values. अब हेड ऑफ इनकम की तरफ मैं आने लगा हूँ। एक डायग्राम बनाई थी, ये आपकी क्लास में डायग्राम बनाई हुई है क्योंकि मैं होम ट्यूशन नहीं पढ़ाता। ये डायग्राम मैंने बनाई थी पेज नंबर 234 पे कैपिटल गेन के चैप्टर में। अभी छोड़ दें, अभी छोड़ दें। नवाज शरीफ का घर है रायविंड में। नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद एफ सिक्स में कोई प्लॉट खरीदे हुए हैं। नवाज शरीफ का स्टील का बिजनेस है, ये काले रंग की ये लैंड है, ये उसके ऊपर बिल्डिंग है और ये इनकम फ्रॉम बिजनेस कमा रहे हैं। अब ये अगर अपना घर बेचेगा तो घर का बेचना कैपिटल गेन के चैप्टर में जाएगा, डिस्पोजल ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। ये अगर अपना प्लॉट बेचेगा तो प्लॉट का बेचना कैपिटल गेन में जाएगा, डिस्पोजल ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। जहां जहां मैंने काला मार्कर इस्तेमाल किया हुआ है। ये अगर अपने बिजनेस में यूज होने वाली बिल्डिंग की लैंड बेचेगा, लैंड नीचे होती है याद रखिएगा, बिजनेस में यूज होने वाली बिल्डिंग की लैंड बेचेगा, इस लैंड का बेचना भी मैंने ग्रीन से टिक किया था, ये भी जाएगा कैपिटल गेन के चैप्टर में। लेकिन अगर लैंड के ऊपर वाली, ऊपर ही होती, अगर लैंड के ऊपर वाली बिल्डिंग बेचेगा तो भाईजान बिल्डिंग का बेचना जाएगा इनकम फ्रॉम बिजनेस के चैप्टर में। तो याद रखिएगा, जो बंदा भी मिसाल के तौर पे आपके वालिद साहब हैं, उनकी एक शॉप है बहुत बड़ी सी, कपड़ों की शॉप है, तो उन्होंने शॉप में लैंड बिल्डिंग दोनों बेच दी, तो लैंड का बेचना कैपिटल गेन में जाएगा और जो बिल्डिंग बेची उसका बेचना कहां जाएगा, इनकम फ्रॉम। इसलिए शायद डेप्रिशिएबल एसेट की डेफिनेशन में लैंड का जिक्र भी नहीं था, बल्कि बिजनेस के चैप्टर में लैंड का जिक्र ही नहीं है। हाँ, एक जगह सेक्शन 22 में यह जिक्र था कि लैंड बिल्डिंग अलग अलग लो तो अलग अलग उनका रिकॉर्ड रख लो, ये बस एक जगह जिक्र था और कोई जिक्र नहीं था। इसलिए आज बड़ी अजीब सी बात जहन में रख लें कि बिजनेस में इस्तेमाल होने वाली, जहां जहां आप कारोबार कर रहे हैं, कपड़े बेच रहे हैं, जूते बेच रहे हैं, जहां आप जो है वो कॉलेज चला रहे हैं, आप नीचे वाली अगर लैंड बेच देते हैं तो इस लैंड का बेचना कहां जाएगा, इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन में। ये जो कालों से सारा मैंने शो किया हुआ है ये कहां जाएगा, इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन में। और ये जो मैंने दूसरा शो किया हुआ है ऊपर ब्राउन से, ये कौन सी इनकम है मेरी, इनकम फ्रॉम बिजनेस। अच्छा, ये बात अभी मैं आपको नोट करने के लिए टाइम दे दूंगा या आप तस्वीर खींच लीजिएगा। ये हमारी किताब का पेज नंबर है 234। अच्छा, ये जरा पढ़ लें। Disposal of immovable property, disposal of house, disposal of plot, disposal of land used in. अच्छा, एक बड़ी अजीब सी चीज है जो मैं आज बताने लगा हूं, shops not used in business. आपने कोई दो तीन शॉप्स बाय करके फिर सेल कर दी। क्या मतलब? आपके पास पैसे पड़े हुए थे, आपने कहा तीन सब्जेक्टों की फीस मेरे पास पड़ी हुई है, अभी जरा छह महीने में रेस्ट करता हूं, तीन सब्जेक्टों की फीस से तीन दुकानें खरीद ली आपने। अब वो तीन दुकानें खरीद के आपने कारोबार नहीं करना, आपने सामान नहीं रखना, आपने सिर्फ वो दुकानें इसलिए खरीदी है कि दुकानों के नाम से कहीं पड़ी हुई थी, तो लैंड बिल्डिंग घर टाइप की चीज है, दुकान टाइप जो मर्जी से कह लें, आपने वो दुकानें सामान डालने के लिए नहीं खरीदी, बल्कि आपने वो दुकानें खाली छोड़ी हुई हैं और दुकान का आप कोई ग्राहक ढूंढ रहे हैं। असल में अब आप बिजनेस नहीं करना चाह रहे उसमें। तो अब आप अगर शॉप ऐसी जो कि आपने बिजनेस में यूज नहीं की और बेच दी, इसका बेचना भी कहां जाएगा? Income from capital gain separate block में। तो ये जो ब्लैक से सारी चीजें नजर आ रही हैं, जिनको मैंने आगे जाके ग्रीन से हाईलाइट किया हुआ है, ये सारी की सारी चीजों का बेचना कैपिटल गेन के चैप्टर में जाएगा। सिर्फ ये ब्राउन वाली चीज का बेचना इनकम फ्रॉम बिजनेस के चैप्टर में जाएगा। और पता कैसे चलेगा कि ये चीज पेपर में टेस्ट हो रही है? इसकी दो इंडिकेशंस होंगी। या तो सवाल में लिखा होगा हम कारोबार कर रहे हैं, जैसे मैंने स्टील का बिजनेस यहां लिखा हुआ है, सवाल में होगा हम कारोबार कर रहे हैं, हमने दुकानें खरीद के बेचनी नहीं है। सवाल में लिखा होगा हम बिजनेस कर रहे हैं, फलां बिजनेस कर रहे हैं। या सवाल में डब्ल्यू डी वी गिवन होगी, क्योंकि याद रखिएगा ये वाला घर डेप्रिशिएट नहीं हो सकता, ये वाला प्लॉट डेप्रिशिएट नहीं हो सकता, डेप्रिशिएट सिर्फ बिजनेस के चैप्टर में बिल्डिंग हो सकती है। तो ये एक इंडिकेशन होगी, अगर सवाल में डब्ल्यू डी वीज दे दे तो ये बिजनेस की बिल्डिंग है और ये यूज भी बिजनेस में ही हो रही है। अब ये तस्वीर खींच लें आप, और इनके गेन आपको पता है 175, 50, 25 या 0% से मल्टीप्लाई करते हैं डिपेंडिंग अपॉन होल्डिंग पीरियड। बल्कि अगर 4 साल बाद आप बेचें तो 0% गेन है इनका। ये मैं जरा पेज नंबर लिख दूं फिर तस्वीर खींचिएगा। पेज नंबर कौन सा है? पेज 234।
बिजनेस ही खरीद, मतलब शॉप खरीद के बेच
वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है, गेन ऑन इमूवेबल प्रॉपर्टी,
सर प्रॉपर्टी डीलर्स की सारी इनकम।
वो प्रॉपर्टी डीलर्स के लिए अलग टैक्सेशन है, वो हमारे सिलेबस में नहीं है। हाइब्रिड क्लास सिक्स साहब ने मुझे तस्वीर खींच के भेजी थी, तजर्बे के तौर पे मैंने देखी है, उसका रिजल्ट सही है बिल्कुल। और ये मैं पहले रो में बैठे हुए भाई को दिखाता हूँ जी, ये देख लो, ये काला ब्राउन और ग्रीन नजर आ रहा है, अलग अलग नजर आ रहे हैं। तो हाइब्रिड वाले भी तस्वीर खींच सकते हैं करीब आके।
ओके, तो ये चैप्टर कौन सा है? कैपिटल गेन। तो कैपिटल गेन के चैप्टर में सारी, अच्छा अब ना आप ऐसा ना करें कि आप इनको याद करने बैठ जाइए चार चीजें, ये चार चीजें कैपिटल गेन के चैप्टर में जाएंगी। आप बस एक बात याद रखें कि बिजनेस की जो बिल्डिंग है जिसकी अलामत ये होती है कि वो डेप्रिशिएट हो रही होती है, बिजनेस की बिल्डिंग का बेचना बिजनेस के चैप्टर में जाएगा, बाकी सारी इमूवेबल प्रॉपर्टीज का बेचना कैपिटल गेन के चैप्टर में जाएगा। बस इस तरह याद रखें। ओके, वापस आ जाएं। अब ये भाईजान सवाल में लिखा हुआ है शऊर रिजा, जरा पढ़ें सवाल में क्या लिखा हुआ है, Shaur is a sole proprietor. Sole proprietor होता ही बिजनेसमैन है, और इसकी आगे लिखा हुआ है अंडरलाइन करें फैक्ट्री है, सोल प्रोप्राइटर अपनी फैक्ट्री चला रहा है, यहां से पता चल रहा है बिजनेस कर रहा है। और एक और लाइन अंडरलाइन करें, टैक्स वालों की डब्ल्यूडीवी अवेलेबल है। तो ये सारी चीजें इस बात का शवाहिद हैं कि ये चीज, ये जो बिल्डिंग है ये बिजनेस की है, इसकी, इसकी फैक्ट्री है, फैक्ट्री को ये किसने बेच दी है, तो ये तो बिल्डिंग का बेचना चला जाएगा, बोले कहां, इनकम फ्रॉम बिजनेस में। हेड ऑफ इनकम की मैंने लाइन जानबूझ के छोड़ी हुई थी। ये बे-, ये बेचना इनकम फ्रॉम बिजनेस में चला जाएगा। ये वाला सुन लें, बेचना कहां जाएगा, ये बिजनेस की नीचे वाली लैंड बेची है आपने, ये बेचना जाएगा income from capital gain separate block, disposal of immovable property. और ये सेपरेट ब्लॉक है, ये हो जाएगी नॉर्मल रिजीम। लेकिन एक चीज मेरी रह गई है, वो मैं आपको बता देता हूं। वो ये है कि बिजनेस के चैप्टर में जो चीज चलेगी इसकी तो टेंशन ना लें। इमूवेबल प्रॉपर्टी में हमने कैपिटल गेन में रूल पढ़ा था, एक साल के अंदर अंदर हंड्रेड परसेंट, एक साल के बाद दो साल के अंदर अंदर सेवेंटी फाइव परसेंट। ये मेरे ख्याल से एक साल के बाद और दो साल के अंदर अंदर वाला है, जाके देख लेते हैं। डेट ऑफ परचेज और डेट ऑफ सेल को देखना पड़ेगा, ऐसे डिसीजन ना लें। डेट ऑफ परचेज ये, डेट ऑफ सेल यकम जुलाई, इसका तरीका ये होता है यकम जुलाई छह बोलें, यकम जुलाई छह, यकम जुलाई सात, यकम जुलाई आठ, तो यकम जुलाई आठ से पहले बिक गई है और यकम जुलाई सात के बाद बिकी है, तो दो साल के अंदर अंदर बिक गई है, तो फिर गेन को किस तरह मल्टीप्लाई करते हैं सेवन। ये गेन वो वाला नहीं है जो कैपिटल गेन के चैप्टर में प्राइवेट कंपनी और ज्वेलरी पे सेवेंटी फाइव परसेंट लगता है। इस पे तो अगर दो साल के बाद तीन साल के अंदर अंदर होता तो फिर इस पे फिफ्टी परसेंट लगना था, और अगर चार साल बाद बेचते तो जीरो परसेंट लगना था। ये तो वो वाला सेवेंटी फाइव परसेंट नहीं है जो प्राइवेट कंपनी और ज्वेलरी के ऊपर लगता है, इसका तो अपना सेवेंटी फाइव परसेंट है। Into seventy five percent is equal to one point three one million. ये गेन है आपका। ये सेवेंटी फाइव परसेंट मुझे किताब का पेज बताएं किस पे है जी, कौन सा पेज है? टू ट्वेंटी एट जी, एक्सेलेंट, पेज टू ट्वेंटी एट। Sole proprietor होता है अकेला बिजनेस कर रहा है, सोल प्रोप्राइटर होता है बिजनेसमैन। पेज टू ट्वेंटी एट। कहीं आप प्राइवेट कंपनी और ज्वेलरी वाला सेवेंटी फाइव परसेंट ना समझ लें भाई, वो वाली ना करना, ये करना आप लोग। हाँ, ओके, वापस आ जाए इनकम फ्रॉम बिजनेस के चैप्टर में, पेज 157। अच्छा मोहतरम, आ, कल हम सवाल कर रहे थे कतील वाला, नहीं मुबशिर वाला। मुबशिर वाले सवाल के अंदर तुम्हें याद हो कि ना याद हो, मुझे याद है कि रेंटल 2,70,000 था, तुम्हें भी याद है? खोले बगैर याद आ रहा है? रेंटल रेजिडुअल वैल्यू लाख रुपए, excellent. Cost at the time of purchase, cost at the time of purchase 1200 थी, 1200 देख के बता दी। अच्छा कोई मसला नहीं यार, खैर है यार, आपको पता तो चला ना कहाँ से देखनी है, कहाँ से ढूंढनी है और क्या फिगर है और उसको कैसे बताना है। I really appreciate you in this regard. कल हमने ये सवाल किसके एंगल से किया था? लेसी के। आज हम ये सवाल किसके एंगल से करने लगे हैं? लेसर के। लेसी ने क्या कहा था, मैंने कितने का खरीदा है? 100 रुपए का। और आपको पता है 100 रुपए को हमने डेप्रिशिएट भी किया था। लेसर कहेगा मैंने 100 का बेच दिया, क्योंकि लेसी कह रहा है मैंने 100 का, तो लेसर क्या कहेगा, मैंने 100 का बेच दिया। अब ऐसे करते हैं, इसे उठाते हैं इधर से और इसे उठा के आपको हम लेके जा रहे हैं, लेकिन आपकी कॉपी इधर ही रहेगी। चलें जी, अब मैं इसको ले आया हूं पेज 157 पे। बता दें जी, what is the consideration received for lessor. Lessor ने ये एसेट लेसी को कितने का बेचा है? जितने का लेसी ने खरीदा है, लेसी ने कितने का खरीदा है? 100 रुपए का। तो लेसर ने कितने का बेचा है? 100 रुपए का। ये डायग्राम मैं आपको इंशाल्लाह बनाने का टाइम दूंगा। The consideration received by a bank और अ लीजिंग कंपनी, ये तो ऐसे ही उसने लिखा हुआ है ना, for an asset leased by the company to another person. The consideration received by a bank or a leasing company shall be the residual value received on the maturity of lease. कल, कल हमने कहा था the cost for the lessee shall be the residual value paid at the maturity of lease. और आज क्या पढ़े हैं हम? The consideration received on the disposal of asset will be equal to residual value received by lessor on maturity of. एक बात उसने नहीं लिखी, वो उसे लिख देनी चाहिए थी कि अगर लीज से पहले जो है वो आप इसको खरीद ले लेसी तो फिर बार्गेन परचेज ऑप्शन उसके लिए कॉस्ट होगी और इसके लिए सेल प्राइस होगी, इसके लिए कंसिडरेशन होगी, लेकिन वो बात उसने नहीं लिखी। तो ये मोहतरम बात है, कल हमने लेसी के लिए पढ़ी थी और आज किसके लिए पढ़ ली, इसको जरा याद कर लें, फिर नोट करें, मैं बाद में दूंगा। The actual consideration received by bank or leasing company shall be the residual value received on maturity of lease. लेकिन इसमें एक शर्त है एक शर्त है, वो शर्त ये है कि कि residual value plus all rentals should be greater than cost at start. Residual value कितनी है? सौ रुपया। All rentals, all rentals two seventy into five, cost at start बारह सौ। The condition is कि residual value plus all rental should be greater than cost. और इसकी लॉजिक मुझे बताएं, बैंक में मशीनें पड़ी होती हैं या बैंक भी मशीन खरीद के किसी को लीज पे देता होगा? बैंक ने किसी से मशीन खरीदी बारह सौ, ये बैंक ने खोया, ये बैंक ने पांच साल पाया और ये बैंक ने बेचते हुए पाया। तो ऑब्वियसली हर अकलमंद बिजनेसमैन इसकी कोशिश करता है कि मेरा खोया कम हो और मेरा पाया ज्यादा हो। ठीक है, हर बिजनेसमैन इसकी कोशिश करता है कि खोया कम पड़ा हो और पाया ज्यादा हो, इसी वजह से तो उसे प्रॉफिट आएगा। तो ऑल रेंटल्स कितने हैं? टू सेवेंटी इंटू पांच साल, कॉस्ट एट स्टार्ट बारह सौ। देख लेते हैं ये ग्रेटर आ रहा है या नहीं। Hundred plus two seventy into five बताएं, चौदह सौ पचास, is it greater than बारह सौ? तो ये उसने लिखा हुआ है। The condition is, नहीं नहीं, ये तेरह सौ पचास तो इसका टोटल होगा ना, उसमें भी सौ रुपया भी तो डालें। चौदह सौ should be greater than बारह सौ। The condition is, सब सब नोट करने का टाइम दूंगा, पढ़ लें। The condition is that residual value plus amount realised during the term of lease, वो तो रेंटल ही होंगे ना, is not less, काट देना, अंग्रेजी आसान कर लें, is greater than the original cost, is greater than the original cost. पहले आप ये नोट कर लें एक आधा मिनट लगा के, और फिर आप वो नोट कर लीजिएगा। ये आपने तब कुछ रूल बदलेंगे, लेकिन अनलकीली वो हमारे स्कोप में नहीं है। तो ये लेसर के लिए कंसिडरेशन रिसीट कितने रुपए है? सौ रुपए।
ओके, इन दोनों फिगर्स को लिखने की जरूरत नहीं है, बेशक हमारे डेटे में ये दोनों फिगर्स इतने रेलिवेंट तो है ही नहीं। अब ऐसा करें, इसको जुबानी याद कर लें। The consideration received by a leasing company shall be the residual value received on maturity of lease. लेकिन अगर पहले मैच्योरिटी से हो जाए तो फिर बार्गेन परचेज उसके लिए परचेज की कॉस्ट इसके लिए सेल हो जाएगी। Full stop. The condition is that the residual value plus amount realized during the term of lease should be greater than the cost of asset. चलें सेक्शन 77 पूरा एक दफा जरा नजर मार लें। आ, ये सेक्शन डील करता है मेरे भाई सिर्फ कैपिटल एसेट्स को नहीं, सिर्फ सिक्योरिटीज को नहीं, सिर्फ इमूवेबल प्रॉपर्टी को नहीं, सिर्फ बिजनेस एसेट्स को नहीं, बल्कि सबको डील करता है ये सेक्शन। सेक्शन 76 कॉस्ट बताता था, 77 कंसिडरेशन रिसीव बताएगा। ये जो पॉइंट वन है ना, जो मैंने क्लास में आपको शो नहीं कर सका था, ये पॉइंट वन है नॉर्मल सेल। बाजार में आपको अपना एसेट ले गए और जाके बेच दिया, ये नॉर्मल सेल है। तो आमतौर पे बाजार में एसेट बेचे तो अमाउंट रिसीव्ड और fair value whichever is higher. लेकिन अगर बाजार में जाके आपने एसेट बेचा, बदले में आपको पैसे नहीं मिले, कोई चीज मिल गई, तो फिर उस चीज की fair value will be cost, will be consideration of the asset disposed of. कोई एसेट गुम हो गया, चोरी हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया, तो ये सारी चीजें जमा करके आपका कंसिडरेशन निकल आएगी। और तीन एसेट हैं, घर लेके चले गए, फेंक दिया या स्टोर में रख दिया आपने, तीनों सूरतों में एसेट आपका बिक गया अज्यूम किया जाएगा, और कितने का बिका है? इक्वल टू फेयर वैल्यू का। Okay, now come on page 158, और बस हाँ हमारी ये आज की आखिरी बात है। पेज 158, परचेज ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। ये मैंने आपको ना कॉन्सेप्ट करवा दिया हुआ है न्यूमेरिकली।
ये हमने सगीर वाले सवाल में किया था, चैप्टर 19 में ना सगीर वाला सवाल था, इसका पेज नंबर ना निकालिएगा, पेज 402 था, सवाल निकालने की जरूरत नहीं। इसने एक शॉप बेची थी 15 मिलियन की, इससे मैंने कहा था कंसिडरेशन ले लें फॉर, तो इससे कंसिडरेशन ले लें। इसने ये खरीदी थी शॉप 19 मिलियन की, जिसमें से 5 मिलियन कैश में पे हुआ था। अब मैंने कोई रूल बताया था यहाँ पे, किसी को याद हो तो। मैंने आपको तो काफी आदत पड़ गई है चीजों की कॉस्ट कम करने की। गाड़ी भी 40 लाख वाली 25 लाख पे ले जाते थे आप, 60 लाख वाली गाड़ी खरीदी 25 लाख पे ले जाते थे। यहाँ ये मसला नहीं है, यहाँ गाड़ी नहीं है, यहाँ मसला कैश पेमेंट पड़ा हुआ है। तो अगर आप इमूवेबल प्रॉपर्टी खरीदें और खरीद कर उसकी पेमेंट गलती से कैश में कर दें, तो जितनी आपने पेमेंट कैश में की, असल में लोग करते ये दो नंबरी हैं कि हुकूमत को ना एसेट की कॉस्ट छुपाते हैं ताकि हुकूमत को पता ना चले हमने खरीदी कितने की है, बेची कितने की है, तो कैश में ट्रांजेक्शन कर लेते हैं। तो उसको हुकूमत ने डिस्करेज किया है। उसको डिस्करेज कैसे किया? हुकूमत ने कहा आप कोई चीज खरीदें उसकी कैश में पेमेंट कर ही नहीं सकते। अगर कर दिया और हुकूमत को पता चल गया तो आपने खरीदी कितने की, 19 मिलियन की, कैश में कितना पे किया, तो मैंने कहा था 19 में से 5 वाला हिस्सा तोड़ दें, बाकी कॉस्ट कितनी बच गई, 14 मिलियन। तो आपको याद होगा हमने गेन निकाला था 15 माइनस 14 मिलियन, मिलियन हमारा गेन आया था। याद आ रही है ये बात? हालांकि अगर ऐसा ना होता तो मुझे लॉस आ रहा था, क्योंकि 15 मिलियन में बेची 19 मिलियन वाली चीज, मुझे तो 4 मिलियन का लॉस आ रहा था और लॉसेस पे तो मैंने टैक्स देना ही नहीं होता। लेकिन लॉ मेकर ने ये गलत, वो सॉरी, सख्त प्रोविजन लगाई और कैश पेमेंट का हमें सजा मिली। एक और बात है इसमें कि जितनी आपने कैश पेमेंट की है ना, उस, इस अमाउंट पे आपने हुकूमत को 5% पेनल्टी जमा करानी है। ये नई बात है, ये भी इसी सवाल में मैं आपको दिखाता हूं। तो ये हमारी आज की आखिरी प्रोविजन है जो हमने ऑलरेडी पढ़ ली हुई है। एग्जाम्पल, ऑन 15 जनवरी 2021 Mister A sold a house situated in Karachi for 15 million. जी भाईजान, कंसिडरेशन बताएं। 15 मिलियन, तो कंसिडरेशन इज 15 मिलियन। पूरे हो गए अंडे? 1 2 3 4 5 6, हाँ ठीक है। He had purchased it in July 2020 for rupees 19 million. कितने का इसने खरीदा था? 19 मिलियन का। आउट ऑफ विच 6 वाज पेड इन कैश। आप बता दें what is the cost given in question, what is the cost not acceptable by tax authorities? 6 million. What is cost not acceptable by tax authorities? 6 million. So the question is what is the real cost to be deducted? 13. तो कॉस्ट 19 मिलियन लेंगे, इसमें से 6 मिलियन डिसअलाउ कर देंगे, बाकी कॉस्ट कितनी मानी जाएगी? 13 मिलियन। तो गेन आप बता दें कितना आएगा, 15 माइनस 13, 2 मिलियन का गेन आ जाएगा। क्लियर? सजा किस चीज की मिली है? कैश में पेमेंट करने की। और अगली बात जरा आपने अब गौर से समझनी है। If immovable property having fair value, fair value ना डीसी होता है, डिप्टी कमिश्नर इलाके का, वो लगा देता है या एफबीआर लगा देता है। If immovable property having a fair value, fair value से यहां मुराद है Cost at time of purchase, जाहिर बात है पेमेंट ही कैश में हो सकती है ना, जब आप चीज खरीदने जाएंगे तभी पैसे कैश में पे करेंगे ना। If immovable property having cost at time of purchase greater than 5 million is purchased in cash, then it will have the following सजा। Such amount shall not be treated as cost for computation of any gain on disposal. एक बात जरा गौर से सुननी है भाई, रेड शर्ट इनको उठाएं, एक बात जरा गौर से सुननी है। ये 5 मिलियन इस 19 से कंपेयर करना है या ये 5 मिलियन इस 6 से कंपेयर करना है? मेरा सवाल यह है कि गलत है, 19 से कंपेयर करना है। मेरा सवाल यह है कि चीज 5 मिलियन से महंगी हो या कैश पेमेंट 5 मिलियन से ज्यादा हो, भाईजान चीज 5 मिलियन से महंगी होनी चाहिए, कैश पेमेंट 5 मिलियन से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, उसके, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। चीज की प्राइस 5 मिलियन से ज्यादा होनी चाहिए। जरा इंग्लिश पढ़ें। If immovable property having cost greater than 5 million is purchased in cash. ऐसे जबानी कलामी बातें नहीं समझ आती। इसकी एक एग्जांपल है, वो हमने बनाई है, इसका गेन लॉस आपने मुझे खुद बताना है। एक एग्जांपल हमने बनाई है, एग्जांपल नंबर 1, एग्जांपल नंबर 2। आपने एक प्रॉपर्टी खरीदी है 4 मिलियन की, कोई टेंशन की बात नहीं है, उसमें से आपने 1 मिलियन कैश में पे कर दिया है, खैर है, कोई मसला ही नहीं है, कोई मसला ही नहीं है, क्योंकि जो कॉस्ट है प्रॉपर्टी की उसमें 1 मिलियन कैश में पे किया है, 3 मिलियन चेक में पे किया है, लेकिन मैं कह रहा हूं कोई मसला ही नहीं, खैर है यार, 4 मिलियन की प्रॉपर्टी कैश में खरीद सकते हैं, नो प्रॉब्लम है, नो प्रॉब्लम है, क्योंकि ये 5 मिलियन से सस्ती है। तो अब आपने इसको बेचा है 7 मिलियन का, इसका गेन आएगा 7 माइनस 4, 7 माइनस 4। क्यों मैं ये क्यों नहीं कह रहा इसकी कॉस्ट 3 मिलियन है? क्योंकि इसकी टोटल कॉस्ट ही 5 से कम है, तो ये प्रॉपर्टी है ही सस्ती सी। सस्ती प्रॉपर्टी अगर आप कैश में खरीदना चाहें तो नो प्रॉब्लम एट ऑल। इधर नीचे आ जाएं, अगर आपने ये खरीदी होती 44 मिलियन की, तो ये फिगर ज्यादा है 5 मिलियन से। अब चाहे आप 1 रुपया भी कैश में पे करें वो जुर्म है। इधर तो आपने 1 मिलियन कैश में पे कर दिया। अब बता दें what will be the cost, 43, but इधर मैंने कॉस्ट क्या रखी है 4। What is consideration? 70। जी पहले वाला गेन 7 माइनस 4, लेकिन इधर वाला गेन 70 माइनस 43। नोट कर लें। पेनल्टी वाली बात मैं बाद में करूंगा। पहले सिनेरियो में कोई जुर्म नहीं है, दूसरे सिनेरियो में जुर्म है।
कैश पेमेंट पाँच मिलियन में मसला है या प्रॉपर्टी की परचेज प्राइस पाँच मिलियन से ज़्यादा हो तो मसला है? प्रॉपर्टी की परचेज प्राइस पाँच मिलियन से ज़्यादा हो। Okay, if property purchase price is greater than 5 million and it is paid in cash, then such amount shall not be treated as cost for computation of any gain on disposal या loss on disposal. Such person shall have penalty of 5% of fair value paid in cash. जो कैश में पे किया उसका 5% पेनल्टी पे करनी है। तो मुझे बता दें इधर कैश में कितनी पे किया है? 6 मिलियन। तो 6 मिलियन के ऊपर कितने परसेंट पेनल्टी पे करूंगा? Further Mister A will also have to pay penalty. ये एक अलग सजा है। ये 6 मिलियन इंटू 5%, 3 लाख, 3 लाख की पेनल्टी पे करेगा। और इधर कितनी करता? इधर तो सिर्फ इसमें पेनल्टी पे करेगा ना, इसका 5% कितना? 50,000। इधर सिर्फ 1 मिलियन पे पेनल्टी पे करेगा, ऊपर वाले सिनेरियो में नहीं पेनल्टी पे करेगा, नो पेनल्टी। और नीचे 5%, क्योंकि ऊपर कोई जुर्म ही नहीं।
वैल्यू और डीसी रेट होता है।
कुछ इलाकों में एफबीआर ने प्राइस लगा दी हुई है, जहां एफबीआर ने प्राइस नहीं लगाई वहां डिप्टी कमिश्नर उस इलाके का प्राइस बता देता है। असल में ये बात है इसके पीछे, which ever is applicable.
कुछ भी नहीं ऐसे खुद नहीं।
FBR वाले ही लगवाते हैं, वरना आपको डिप्टी कमिश्नर के पास जाके वैल्यू लगवानी पड़ती है, फिर डिसाइड होता है। ओके, अच्छा मोहतरमा, अगले सफ़े पे बड़ी एक आसान सी बात लिखी हुई है। लोग बड़े परेशान होते थे कि हुकूमत ने घर बेचने पे टैक्स लगा दिया। जैसे नवाज शरीफ का भी मैंने आपको घर दिखाया था, तो लोग बड़े परेशान होते थे कि हुकूमत ने घर बेचने पे टैक्स लगा दिया है। हुकूमत ने कहा यार ना ना टैक्स दो, रिलैक्स हो जाओ, नहीं घर बेचने पे टैक्स देना ना दो, तीन शर्तें पूरी कर दो। पहली शर्त, आप घर में खुद रह रहे हो, आपने किराए पे ना दिया हो। दूसरी शर्त, घर छोटा मोटा हो, दस बारह तेरह चौदह पंद्रह मरले का घर हो, कोई मसला नहीं, खैर है। और तीसरी शर्त, आपने घर जिंदगी में पहली दफा बेचा हो, पहली दफा घर बेचा हो। अगर ये तीन शर्तें पूरी कर देते हो तो आप अगर अपना घर बेच रहे हो तो रिलैक्स रहो, कोई मसला नहीं। अब इसकी मैं एक मिसाल देता हूँ। कोई साहब कहते हैं कि जी मैं जब से पैदा हुआ हूँ किराए के घर में रह रहा हूँ। कोई साहब कहते हैं मैं जब से पैदा हुआ हूँ किराए के घर में रह रहा हूँ। चलो भाई तो तुम तो साइड पे हो। कहते हैं, अगली बात मेरी सुनो, अब्बू ने पिछले साल ही घर बनाया, पिछले साल घर बनाया और उस घर में हम दो ढाई साल रहे थे, लेकिन बाद में हम सोच रहे हैं अब शिफ्ट हो जाएं कहीं और, तो दो ढाई साल रह के अब हम शिफ्ट होने लगे हैं। आप इस बंदे से आप तीन सवाल पूछ लें, भाईजान घर में खुद रह रहे थे? जी बिल्कुल। भाईजान आपका घर पंद्रह सोलह मरले से कम का था? जी बिल्कुल। तीसरा सवाल, भाई आपने घर पहले तो जिंदगी में कभी नहीं बेचा? वो कहेगा पहली दफा बनाया, पहली दफा बेचा है। तो ये तीनों शर्तें पूरी होगी, इसके घर का गेन आप एग्जेम्प्ट कर दें, एग्जेम्प्ट कर दें। लेकिन अब अगर जब ये दूसरा घर खरीदेगा और वो फिर कभी बेचेगा तो अब इसका गेन माफ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो तो पहले भी कभी बेच चुका है ना। तो इसलिए ये जो घर बेचने पे टैक्स है ये माफ है अगर कितनी शर्तें पूरी हो जाएं? तीन शर्तें पूरी हो जाएं। गेन ऑन रेजिडेंशियल, रेजिडेंशियल घर आप अपना बेच दें जो आपने कंस्ट्रक्ट किया हो, वो आपको घर बेचने पे माफ है टैक्स। अगर आपके घर किस में इस्तेमाल आ रहा हो, पर्सनल, और घर 500 स्क्वायर यार्ड उस दिन हमने देखा था, पता नहीं कितने मरले बना था, 16 मरले बना था। 500 स्क्वायर यार्ड से कम हो आपका घर या 4000 स्क्वायर फीट से फ्लैट आपका कम हो। और तीसरा, पास्ट में आपने ये एग्जेम्पशन ना ली हो। इसका क्या मतलब है पास्ट में एग्जेम्पशन ना ली हो? यानी पहली दफा आप घर बेच रहे हैं, पहली दफा घर बेच रहे हैं, लिख लें, पहली दफा घर बेच रहे हैं, पास्ट में आपने ये एग्जेम्पशन ना ली हो। अगर ये तीन शर्तें पूरी कर दें तो घर का बेचना एग्जेम्प्ट हो जाएगा। और अगली तो उससे भी आसान बात है, कोई बंदा शहीद हो जाए, उसके बीवी बच्चे घर बेच दें, अब ये चाहे पांच मरले का चाहे पांच कनाल का है, फिर भी टैक्स माफ है। और इसी तरह कोई हुकूमत का मुलाजिम या पीएएफ का मुलाजिम मर गया है, शहीद नहीं हुआ, मर गया है, और इसके वुरसा ने घर बेच दिया है, तो बीवी बच्ची ने, बेवा ने घर बेचा, इस पर टैक्स नहीं लगेगा। तो ये वाज़ेह तौर पे पेपर में लाइनें लिखी होंगी, वहां से पता चल जाएगा इस घर का बेचना माफ है। अच्छा वैसे एक बात जरा याद रखिएगा, हमारे किसी भी घर का बेचना माफ है अगर चार साल बाद हो, ये तो आपको याद होगा, किसी भी घर का बेचना माफ है अगर चार साल बाद हो तो। लेकिन अगर पहला घर बेचें तो साल के अंदर भी बेचें तो माफ हो सकता है, अगर कितनी शर्तें पूरी हो जाएं? तीन शर्तें पूरी हो जाएं, या फिर शोहर को भेजना पड़ेगा। अस्तगफिरुल्लाह। अच्छा चलें यार, ऐसी बातें ना किया करें। अब आप ऐसा करें कि बस वेले बैठते हैं, कोई न्यूमेरिकल श्मेरिकल आपको होमवर्क में मैं दे देता हूँ। कौन सा बच गया उधर आए जरा देखें कौन सा बच गया। मुबशिर के ऊपर एक न्यूमेरिकल है, मुबशिर के ऊपर एक न्यूमेरिकल आया हुआ है, पेज नंबर 207। ये असल में ना तीन चार पास पेपर के न्यूमेरिकल चैप्टर 19 से ही मैंने निकाले हुए हैं, लेकिन ये चैप्टर 19 में जाके आपको मैंने इसलिए नहीं करवाए कि चैप्टर 19 में आई कैप अपनी तरतीब से चल रहा होता है और हम न्यूमेरिकल एडजस्टमेंट्स की तरतीब से चल रहे होते हैं जिससे क्लास में समझ रहे हैं। तो ये तीन चार आई पास चैप्टर 19 के न्यूमेरिकल हैं जो हमने कर लिए हैं, इसमें दो आप आज टेस्ट में कर लेंगे इंशाल्लाह। ये जो न्यूमेरिकल है इसमें मुझे आप पढ़वा दें एडजस्टमेंट नंबर 1, इसमें 1 और 2 हम पढ़ लेते हैं, 3 4 5 आप घर में ट्राई करके आइएगा, फिर इसके इंशाल्लाह इसको अगली क्लास में सॉल्व करेंगे। मुश्ताक इज अ सोल प्रोप्राइटर, इसका बिजनेस है डिफरेंट चीज़ें बनाना, इसका प्रॉफिट है 1.8 मिलियन और इसने ये डेटा आपको डिस्क्लोज किया है। मुश्ताक ने नौकरी पे रखा हुआ है 5 बंदों को, कितने कितने बंदों को नौकरी पे रखा हुआ है? 5 बंदों को। उनकी तनख्वाह कितनी है? 32,000 पर मंथ, और किसमें पे कर रहे हैं? जिसमें के 6,000 रुपया पर मंथ रीइंबर्समेंट है, सेल्समैन ने इंटरटेनमेंट करानी होती है कस्टमर्स की एट बिजनेस प्रेमिसेस। तो इसमें ना दो चीजें अलग-अलग हैं, इनको मैं अलग-अलग देखूंगा। एक है 32,000, उसके हैं दो हिस्से, उसमें 26,000 अलग है और 6,000, समझ आ गया ना 26 कैसे आया, 32 माइनस छह, छब्बीस हजार, छब्बीस हजार अलग है और 6,000 अलग है। पहले मैं बात करने लगा हूं कि ये इसके दो हिस्से करने क्यों पड़ रहे हैं, इसलिए कि ये दोनों अकाउंट हेड्स डिफरेंट हैं। प्रिंसिपल साहब ने सिक्योरिटी गार्ड को बुला के कहा, भाई आपकी तनख्वाह 32,000 होगी, लेकिन मेरी बात पूरी सुन लो, आपकी तनख्वाह जो 32,000 है उसमें 6,000 मैं आपको इसलिए दे रहा हूं कि स्टूडेंट्स आते हैं जल्दी जल्दी रिक्शे पे, तो स्टूडेंट्स के पास ना पैसे नहीं होते कभी कभी जेब में, तो वो जो, अ, अब रिक्शे वाला उधर खड़ा होता है, उधर बच्चे की क्लास लेट हो रही होती है, तो सिक्योरिटी गार्ड भाई आप ना रिक्शे वाले को पैसे ना हमारी कॉलेज की तरफ से दे दिया करें। तो ये 6,000 रुपये ना इस मद में मैं आपको दे रहा हूँ। वो कल कल आपको पता चले सिक्योरिटी गार्ड कहते हैं पहले दिन ही खत्म हो गए, इतने बच्चे आए, अच्छा क्योंकि बच्चों को भी पता चल गया था ये। तो आप मुझे बता दें ये जो सिक्योरिटी गार्ड 6,000 इसको मिल रहे हैं, ये घर लेके जाने के लिए मिल रहे हैं? सोचें जरा, घर लेके जाने के लिए तो नहीं मिल रहा। आ, तो सिक्योरिटी गार्ड के एंगल से चीजें मत सोचें, मैं सैलरी का चैप्टर नहीं पढ़ा रहा आपको, आप बिजनेसमैन के एंगल से चीजें सोचें। अच्छा, तो 6,000 रुपया जो सिक्योरिटी गार्ड को मिल रहा है वो, वो तो बेचारे का खर्च हो जाता है कॉलेज के अंदर ही, बेचारा 26,000 बचा कुचा घर लेके जाता होगा। तो इस सवाल में वापस आए। इसी तरह हमारे होते हैं सेल्समैन, उनका काम होता है सेल्स बिजनेस की बढ़ाना, उसके लिए वो दिन रात एक करते हैं। इसके लिए मुख्तलिफ कस्टमर्स के पास वो चल के जाते हैं या कस्टमर्स खुद दुकानों के ऊपर आ जाते हैं। अब बिजनेसेस बहुत बड़े हों तो ब्रांचेस भी ज्यादा होती हैं, सेल्समैन भी आपने ज्यादा रखे होते हैं। तो अब इस एम्प्लॉयर ने सेल्समैन को कहा हुआ है कि भाईजान तुम्हारी तनख्वाह 26,000 है, 6,000 तुम्हें ऊपर का माल दे रहा हूं मैं, और ये जो ऊपर का माल होगा इसको तुमने ऊपर ऊपर ही खर्च कर देना है। जो कस्टमर आया करेंगे उनको चाय पानी बिस्किट बोतल पिला दिया करने ताकि उनका दिल लगे और आपके पास बैठें, ऐसा नहीं खुश खुश उसको रवाना कर दिया, ठीक है। तो 6,000 इस मद में दिए जा रहे हैं। अब सवाल ये राइज होगा कि ये जो छह हजार है, छह हजार, ये है इंटरटेनमेंट, ये इंटरटेनमेंट है। वैसे तो इंटरटेनमेंट माइनस करने की इजाजत है, लेकिन भाईजान इंटरटेनमेंट पे भी ये जरूर पेपर में चेक कर लीजिएगा कैश में पे हो रही है या चेक में। ये इंटरटेनमेंट की पेमेंट कैश में हो रही है। पहले सेल्समैन को जुलाई में मिलेंगे छह हजार, दूसरे सेल्समैन को जुलाई में मिलेंगे छह हजार, तीसरे सेल्समैन को जुलाई में मिलेंगे छह हजार, चौथे सेल्समैन को जुलाई में मिलेंगे छह हजार और पांचवें सेल्समैन को जुलाई में मिलेंगे छह हजार। Is it so? और फिर हर महीने पांच दफा ये पेमेंट छह हजार की और होगी, फिर पांच दफा छह हजार की पेमेंट और होगी। Is it so? क्या मैं छह हजार को बारह से मल्टीप्लाई कर दूं या छह हजार को पांच से भी मल्टीप्लाई कर दूं साथ? मुझे बताएं जब साल का एंड आएगा तो इसका कैरी डाउन जो टोटल आएगा वो जरा हिम्मत करके आपने निकलवाने। पांच सेल्समैन को बारह दफा आपने पैसे देने हैं छह हजार रुपए, तो टोटल आपके बिजनेस से कितने जाएंगे? तीन लाख साठ हजार। ये इंटरटेनमेंट माना के अलाउड टाइप इंटरटेनमेंट है, बिजनेस प्रेमिसेस में कस्टमर को खिलाने पिलाने की इजाजत है, ये इंटरटेनमेंट अलाउड है। लेकिन मैं अभी आज कोई और बात करने लगा हूं, मैं कह रहा हूं इसका मोड ऑफ पेमेंट आप मुझे बताएं इक्कीस की एल की रोशनी में क्या है। इसका मोड ऑफ पेमेंट है कैश। अब कैश पेमेंट माइनस करने की शराइत क्या है कि अगर अकाउंट अलार्मिंग है, जैसा कि है, साल का टोटल ढाई लाख से ज्यादा आ रहा है, अगर अकाउंट अलार्मिंग है तो अलार्मिंग अकाउंट में पच्चीस हजार तक की पेमेंट कैश में हो सकती है और ये छह छह हजार करके पेमेंट हो रही है जो कि कैश में है, कोई प्रॉब्लम। इसलिए ये इंटरटेनमेंट एक्सपेंस, इंटरटेनमेंट एक्सपेंस क्या है? अलाउड है। Not allowed की बात मैं करता हूं, ये नोट करने वाले
सर लगा बंदा नहीं है पर मंथ छः हज़ार।
नहीं, वो तो एम्प्लॉय के एंगल से सोचना था, वो एम्प्लॉय के एंगल से सोचो कि उसको टैक्सेबल है या माफ है, वो एम्प्लॉय के एंगल से सोचो। ये तो एम्प्लॉयर का सवाल हो रहा है, बिजनेस का सवाल हो रहा है, तो बिजनेसमैन के सवाल में तो खर्चे के एतबार से सोचेंगे ना। कितने मुलाजिम हैं? पांच। बारह दफा उन्हें तनख्वाह मिलेगी, लेकिन तनख्वाह के अलावा भी पैसे मिलेंगे, डेट is छह हजार। तो ये टोटल ढाई लाख से ज्यादा है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है इंडिविजुअल पेमेंट पच्चीस हजार से कम है, तो इसलिए तीन लाख साठ हजार सारा अलाउड है। और अलाउड को आपको पता है हम न्यूमेरिकल में इग्नोर करते हैं। ये डैश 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 जरूर डालिएगा ताकि टोटल तीन लाख साठ हजार आ जाए। मुश्ताक वाला सवाल है। अच्छा, अब मुझे आप not allowed की फिगर बता दें।
ऐसे तो नहीं निकलेगी ना नॉट अलाउड की फिगर, नॉट अलाउड की फिगर। अच्छा, सैलरी को टोटल्स नहीं करने आपने कि आप सैलरी का भी टोटल करने बैठ जाएं इस तरह, छब्बीस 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 हज़ार पांच लोगों को मिलेगा, बारह, सैलरी के टोटल नहीं करने भाईजान, सैलरी मंथली बेस पर डिसीजन लेना होता है। बाकी अकाउंट हेड्स का टोटल कैश का सालाना देखना होता है, डिसाइड करना होता है डाउन अलार्मिंग है नॉट नॉन अलार्मिंग, और फिर पेमेंट देखनी होती है अलार्मिंग है या नॉन अलार्मिंग। लेकिन सैलरी में तो ऐसी कोई बात नहीं है, सैलरी तो पर मंथ देखी जाती है। इसकी सैलरी बताएं कितनी है, छब्बीस हजार। अब कैलकुलेटर पकड़ें, छब्बीस हजार जरा पांच मुलाजमीन, ये तो एक महीने की तनख्वाह आ गई, जरा बारह महीने, जरा बारह महीने, जरा तीस क्यों, एक दिन की तनख्वाह तो नहीं दी हुई सवाल में। छब्बीस हजार एक महीने की तनख्वाह है, कितने लोगों को मिलेगी? तो ये तो एक महीने की तनख्वाह पांच लोगों की आ गई। मुझे क्या चाहिए? एक साल की तनख्वाह सारे लोगों की, तो मल्टीप्लाइड बाय बारह। तो इसका मतलब है नॉट अलाउड में डालेंगे हम one five six zero triple zero, note कर लें, छब्बीस हजार जरा पांच जमा बारह, ये कहां चला जाएगा? नॉट अलाउड में। ठीक है, ओवर। बाकी सवाल को ट्राई करके आइएगा, और मंडे को इंशाल्लाह इनकम फ्रॉम बिजनेस का चैप्टर सुना जाएगा।